White spot on laptop screen. Guys, हम सभी लोग तरह तरह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का यूज़ करते हैं, जैसे कि बात करें लैपटॉप हो गया, डेस्कटॉप हो गया, हमारा स्मार्टफोन हो गया, इन सब में दोस्तों डिस्प्ले पाई जाती है। और यहाँ पर दोस्तों डिस्प्ले से रिलेटेड एक कॉमन प्रॉब्लम जो कि अक्सर देखी जाती है कि इन डिस्प्ले के ऊपर जो वाइट कलर के स्पॉट्स या फिर बात करें वाइट कलर के डॉट देखने को मिलते हैं और ये प्रॉब्लम्स बढ़ती ही जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों आज वीडियो में इसके बारे में बात करने वाले कुछ पॉइंट्स हैं जिनको हम कवर करेंगे, जैसे कि जो वाइट स्पॉट्स होते हैं आखिर ये क्यों आ जाते हैं, क्या इसके पीछे रीजन होता है, ये जो वाइट स्पॉट आते हैं क्या इनको हटाया जा सकता है, हटाया जा सकता है तो कैसे हटाया जा सकता है। और इसके बाद हम लोग बात करें कि यदि हमारे पास एक नया जो डिवाइस है तो उन पर ये प्रॉब्लम देखने को ना मिले तो हम यहाँ पर फ्यूचर प्रिकॉशन क्या क्या रख सकते हैं जिससे कि डिस्प्ले के ऊपर ये सारे प्रॉब्लम देखने को ना मिलें। तो यहाँ पर दोस्तों आज इसके हम बात करने वाले हैं, आपको दोस्तों जानना है वीडियो के एंड तक जरूर से देखिए। तो बिना किस देरी के let's get straight to the video. So guys, ये जो वाइट स्पॉट की प्रॉब्लम देखी जाती है अक्सर बात करें तो ये दोस्तों लैपटॉप के केसेस में या फिर हमारे जो स्मार्टफोन है उनके केसेस में ज़्यादा देखने को मिलती है। और इसके पीछे रीज़न क्या होता है, इसके पीछे तो मेन रीज़न होता है कि जो वाइट स्पॉट आते हैं पर वाइट कलर के जो डॉट्स डिस्प्ले के ऊपर आ जाते हैं, ये दोस्तों इस तरह इस वजह से आते हैं कि डिस्प्ले के ऊपर कोई फोर्सफुली यहाँ पर कुछ एक्सटर्नल चीज़ लग जाती है। जैसे कि मान लो डिस्प्ले पर सामने की तरफ से किसी चीज़ की ठोकर लग जाए, कोई चीज़ वहाँ पर आ, लग जाए डिस्प्ले के ऊपर तेज़ी से, या फिर डिस्प्ले के पीछे तरफ से कोई चीज़ उसके ऊपर लग जाए, तो इस वजह से दोस्तों क्या होती है कि एक प्रकार से बात करते हैं एक प्रकार का फिजिकल डैमेज ही ये हम इसको बोल सकते हैं कि फिजिकली किसी चीज़ की ठोकर उस डिस्प्ले के ऊपर लग गई और उस डिस्प्ले के ऊपर दोस्तों क्या होता है कि वहाँ पर वाइट कलर का स्पॉट बन जाता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि ये जो चीज़ होती है ये ज़्यादातर उन डिवाइसेस में ज़्यादा देखने को मिलती है जो कि पोर्टेबल होते हैं, जैसे कि जो लैपटॉप हो गया उस पर हमको देखने को मिलता है, या फिर हमारे स्मार्टफोन वगैरह हो गए उनके ऊपर ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलती है। अब गाइस यहाँ पर हम बात करते हैं कि यदि ये प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिल रही है हमारे लैपटॉप पर या फिर हमारे स्मार्टफोन के ऊपर, तो क्या इसको फिक्स किया जा सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग इस बात को जान लेते हैं कि आखिर जो प्रॉब्लम होती है सॉफ्टवेयर की वजह से होती है या फिर हार्डवेयर की वजह से होती है। तो यहाँ पर दोस्तों जो प्रॉब्लम होती है सॉफ्टवेयर की वजह से वैसे तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी यदि इन केस मान लो सॉफ्टवेयर की वजह से आपको ऐसा कुछ वाइट स्पॉट वगैरह देखने को मिले डिस्प्ले के ऊपर, तो उनको तो हम आसानी से दोस्तों रिमूव कर सकते हैं। कंप्यूटर है, लैपटॉप, उसके बायो सेटिंग में जाकर हम काफ़ी कुछ यहाँ पर उसमें मॉडिफिकेशन करके, चेंजेस करके इन स्पॉट्स को गायब कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों सॉफ्टवेयर की वजह से हुआ तो वो चीज़ तो हम सही कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर यदि ये प्रॉब्लम निकलती है हार्डवेयर की वजह से, तो यहाँ पर दोस्तों इसको सही करना एक प्रकार से दोस्तों यहाँ पर पॉसिबल है नहीं। आपको तो उस जो डिस्प्ले है उसी को यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा, चाहे वो आपके लैपटॉप की डिस्प्ले हो या फिर आपके स्मार्टफोन की डिस्प्ले हो।
क्योंकि ये प्रॉब्लम क्यों होती है? प्रॉब्लम इसलिए होती है कि डिस्प्ले के ऊपर किसी चीज़ की ठोकर लग गई है, कोई चोट उसके ऊपर लग गई है, एक्सटर्नल कोई फिजिकल चीज़ उसके ऊपर लग गई है, जिससे वो स्पॉट आ गए। अब वो दोस्तों हटते नहीं हैं, उसके लिए हमको क्या करना पड़ता है कि उस पूरी कंप्लीट डिस्प्ले को ही यहाँ पर चेंज करना पड़ता है। तो ये दोस्तों इसका सोल्यूशन होता है। अब कैसे पर हम लोग बात करते हैं कि यदि हमने एक नया डिवाइस लिया है, नया लैपटॉप लिया है, नया स्मार्टफोन लिया है, तो हम ऐसा क्या करें कि हमारे जो डिवाइसेस उनमें डिस, उनकी डिस्प्ले के ऊपर ऐसी प्रॉब्लम्स फ्यूचर में देखने को ना मिले, हम क्या क्या प्रिकॉशन रखें। तो यहाँ पर दोस्तों मेन चीज़ तो यही है, क्योंकि इसका रीजन जो है वो एक्सटर्नल फोर्सेस, कोई चीज़ लग गई उसके ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों हमको क्या करना है कि हमारे डिवाइस उनकी डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करके रखना है। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जो हमारे डिवाइसेस है, लैपटॉप है, स्मार्टफोन है, उनकी जो स्क्रीन है उस पर हम गार्ड लगा सकते हैं, एक प्रोटेक्शन लगा सकते हैं जिससे उन पर फिजिकल जो डैमेज है वो ना हो। इसके अलावा दोस्तों सेकंड चीज़ क्या होती है कि जनरली ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि लैपटॉप वगैरह है, मोबाइल वगैरह है, उनको अपने बेड पर रखकर यूज़ करते हैं और यूज़ करते करते सो जाते हैं। और यदि उनके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स लग जाता है तो यहाँ पर दोस्तों उनकी डिस्प्ले वगैरह डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सो गाइस यहाँ पर यदि ओवरऑल बात करें तो आपको आपके जो भी डिवाइसेस उनकी डिस्प्ले को फिजिकल डैमेज से बचाना है, फिजिकल उसके ऊपर किसी का फोर्स ना लगे। यदि ऐसा नहीं होता है तो यहाँ पर आपका डिवाइसेस जो है वो यहाँ पर सेफ रहेगा। उस ऊपर ये जो वाइट स्पॉट या फिर White Dots है ये हमको जनरली देखने को नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आज के वीडियो में क्लियर कर दिया है इन वाइट स्पॉट के बारे में, वाइट डॉट के बारे में, या फिर क्यों ये आ जाते हैं हमारे डिवाइसेस की स्क्रीन के ऊपर, इसके पीछे क्या रीजन होता है, इनको कैसे हटाया जा सकता है, और दोस्तों ये हमारे डिवाइस के ऊपर ना आए फ्यूचर में तो इसके लिए क्या क्या हमको प्रिकॉशन रखने चाहिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेशन जरूर से पसंद आई होगी। तो दोस्तों आपसे मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।